पी आर कार्ड ही बदल जाएगा उनका। जो पुराना पी आर कार्ड होगा वो सबमिट करके आपको नया दे देंगे। तो नमस्कार दोस्तों, Raja Bhaiya Brazil Wale में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ कि अब आपकी वाइफ जो है वो पी आर कैंसिल नहीं करवा पाएगी। आपका जो पी आर है, जो मैरिज के बेसिस पे या लिव इन रिलेशनशिप के बेसिस पे लिया होगा, वो कैंसिल नहीं हो पाएगा। तो इस टॉपिक पे अब हम डिटेल में बात करने वाले हैं कि अगर आपने ब्राज़ीलियन नेशनल से शादी की है या लिव इन रिलेशनशिप के बेसिस पे पी आर लिया है, तो सेपरेशन के बाद जो है वो वाइफ कैंसिल करवा सकती थी उसको। तो ऐसे ही चल रहा था कि अगर मान लो आप सेपरेट हो गए और उसने जाके पुलिस में कंप्लेंट कर दी, तो फिर पुलिस जो है वो एक्शन लेती है। जैसे क्या केसेस होते हैं, जैसे आप भाग गए, बहुत सारे फॉरेनर्स ऐसे करते हैं और यूजुअली इंडियन के तो ऐसे केसेस नहीं देखे हैं, दूसरे कंट्रीज़ के केसेस ज़रूर देखे मैंने कि कोई यूरोपियन है, कोई कहीं का है, मतलब वो शादी करके उसके हाथ में पी आर आया और वो डिसअपेयर हो गया। मतलब उसने प्लानिंग से ही किया होगा कि भाई वो पी आर आएगा और मैं गायब हो जाऊंगा। तो ऐसे केस हुए हैं। वो वाले सेपरेशन की हम बात नहीं कर रहे कि आप दोनों का लड़ाई झगड़ा हो गया है ना, हस्बैंड वाइफ वाले इशू हो गए, आप दोनों अलग हो गए, है ना। वैसे तो होते ही रहते हैं वो सब नेशनैलिटीज़ के हुए, लेकिन ऐसे भी केस होते हैं कि वो गायब हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे भी केस हुए हैं। तो अभी क्या होता था कि वाइफ अगर जाए सेपरेशन के बाद तो कैंसिल हो सकता है, फिर फेडरल पुलिस आपको नोटिस देती है कुछ कि नाइन्टी डेज़ में या सिक्सटी डेज़ में आप हमें रिपोर्ट करो, नहीं तो आपका कैंसिल कर देंगे। तो ऐसे ही अभी तक चल रहा था। इस वजह से जो बहुत सारे लोग हैं जो Brazil में शादी करते थे और सिटीजनशिप ले लेते थे वो डर के कि भाई कभी कुछ तलाक हो गया या कुछ इश्यूज चल रहे हैं तो भाई पहले सिटीजनशिप ले लो, उसके बाद फिर सेपरेट हो या तलाक करो। ऐसा भी केस बहुत होते थे क्योंकि शादी के एक साल बाद ही आप सिटीजनशिप के लिए एलिजिबल हो जाते हो। तो एक साल होता है और कई लोग सिटीजनशिप अप्लाई कर देते हैं, साल दो साल तीन साल में सिटीजनशिप ले लेते थे। या ऐसा भी होता है कि चार साल के बाद पर्सन ऑटोमेटिकली ब्राज़ीलियन सिटीजनशिप के लिए एलिजिबल हो जाता है, शादी करी हो या ना करी हो। चार साल अगर आप पी आर पे हो तो ऑटोमेटिकली आप एलिजिबल हो जाओगे ब्राज़ीलियन सिटीजनशिप के लिए। तो अगर आप कोई भी पी आर पे हो, मैरिज वाला हो या कोई भी हो, चार साल हो गए ना आपको वहाँ कंटिन्यूस स्टे, तो आप सिटीजनशिप अप्लाई कर सकते हो। तो ये था। अब आपको सिटीजनशिप लेने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक नई वीज़ा कैटेगरी आ गई है। अगर आप चार साल Brazil में हो और आपका सेपरेशन भी हो जाता है तो चार साल के बाद आप पी आर अप्लाई कर सकते हो।
ठीक है, तो अभी कैसा होता है कि अप टू फोर ईयर तो चांसेस हैं कैंसिल होने के, मतलब चार साल से पहले सेपरेट होते हो, है ना, तो अब वो डिपेंड करता है, फिर वो वाइफ आपकी करा दे, स्पाउस आपका कैंसिल करा सकता है। लेकिन अगर आपको चार साल हो चुके हैं तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। एक नई कैटेगरी है पीआर की, उसके बेसिस पे आप अप्लाई कर सकते हो। वो पीआर की कैटेगरी है resident permit to immigrant who got resident permit based on family reunion. मतलब ऐसा रेसिडेंस परमिट उस इमिग्रेंट के लिए जो ऑलरेडी फैमिली रियूनियन के बेस पे उसने रेसिडेंस परमिट लिया है, वो भी अप्लाई कर सकता है। उसके लिए एक सेपरेट कर दिया कि जो व्यक्ति को रेसिडेंस परमिट फैमिली रियूनियन के बेसिस पे मिला था वो इसको अप्लाई कर सकता है। तो ये नई कैटेगरी आ गई है। इसमें मेन डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं वो मैं बताता हूँ। पहला तो वही है प्रूफ ऑफ इनकम, लाइवलीहुड, है ना। अब तुम Brazil में रह रहे हो, सेपरेट भी हो गए हो, सेपरेट नहीं होते हैं तो फिर वो वाइफ या हस्बैंड जो होंगे आपके, उनके ऊपर आ जाता है ना कि वो रिस्पॉन्सिबल है। मान लो तुम्हारे पास वो नहीं होगा कुछ तो फिर वो लोग एक्सपेंस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अकेले रह रहे हो तो प्रूफ ऑफ लाइवलीहुड, इनकम, ये सब दिखानी पड़ेगी। आपका जॉब हो सकता है, बिजनेस हो सकता है, फिर उसमें वो भी आ सकता है कि आपकी प्रॉपर्टी हो और उसको आपने रेंट पे चढ़ाया हो, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आ जाती हैं, आपको अपने इनकम का, लाइवलीहुड का प्रूफ दिखाना पड़ेगा, number one. Number two main document, चार साल का रेसिडेंस प्रूफ दिखाना पड़ेगा कंटिन्यूस। तो वो कैसे दिखाओगे? वो बहुत आसान है। जब आप Brazil में एंट्री करते हो ना, तो वो एंट्री की सील लगाते हैं, वो एंट्री की सील ही आपकी प्रूफ हो गई कि चार साल पहले आप आए थे, है ना, उससे ही काउंट हो जाएगा वो। तो वो हो गया है। और जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा, है ना, एंट्री एग्जिट, कभी बैंक अकाउंट खोला होगा आपने, तो उसका भी वो आ जाता है कि हाँ भाई मैं एंट्री करके मैंने बैंक अकाउंट खोला था, वो तो प्रूफ हो जाएगा चार साल का। हाँ, चार साल पूरे होने चाहिए। तीसरा मेन डॉक्यूमेंट है पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, वो भी कॉमन है। और बाकी और डॉक्यूमेंट्स हैं बहुत सारे, लेकिन वो बहुत कॉमन है, जैसे address proof, visa fees pay करनी है, फॉर्म भरना है, फोटो, है ना। तो जो वीज़ा के लिए डॉक्यूमेंट्स लगते हैं वही सब डॉक्यूमेंट है, लेकिन ये दो तीन मेन डॉक्यूमेंट है। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे तो आप ये वाला कैटेगरी में पीआर अप्लाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है ब्राज़ीलियन गवर्नमेंट की वेबसाइट की, जहाँ पे ये कैटेगरी के बारे में दिया है, तो आप ओपन करके देख सकते हो उसको। तो अब जैसे पहले होता था कि भाई लोग डर के सिटीजनशिप ले लेते थे, तो अगर वो सिटीजनशिप नहीं लेंगे तो भी चार साल के बाद वो अपना वीज़ा बदल सकते हैं, पीआर कार्ड ही बदल जाएगा उनका। जो पुराना पीआर कार्ड होगा वो सबमिट करके आपको नया दे देंगे और फिर आपको कोई कुछ नहीं कर सकता, कोई Brazil से नहीं निकाल सकता। आप परमानेंट रेसिडेंस बन जाओगे और किसी पे डिपेंडेंट भी नहीं होगे। जैसे आपकी वाइफ होगी, एक्स वाइफ होगी, है ना, तो उस पर आप डिपेंडेंट भी नहीं होगे और Brazil में रह सकते हो, काम कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम।